नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शेखर और स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Shikhar study point पर। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं भारतीय संविधान के लूसेंट की बुक से महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चनों को। दोस्तों, इस बुक से हम संविधान के सारे महत्वपूर्ण प्रश्नों को जितने भी इसमें दिए हुए हैं सभी हम देखेंगे। आज हमारा ये पार्ट वन है, बाकी आगे को दोस्तों इसके पार्ट आते रहेंगे। बहुत जल्दी दोस्तों सारी बुक आपकी ये पूरी कंप्लीट हो जाएगी। इसी तरह से सीधे प्रश्न और सीधे उत्तर दोस्तों रहेंगे, क्योंकि क्वेश्चनों की संख्या ज़्यादा है और फिर बोरिंग भी हो जाती है। तो रिवीजन के लिए दोस्तों ये और स्कोर कितना हो रहा है कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। तो पहले हम दोस्तों देख लेते हैं यहाँ से संविधान सभा के महत्वपूर्ण प्रश्नों को। बहुत जल्दी दोस्तों बी एस नेगी बुक से भी हम महत्वपूर्ण ऑनलाइनर प्रश्नों को देखेंगे। पंद्रह मई तक दोस्तों नई बुक आने वाली है, उनकी तीसरा संस्करण आने वाला है, तो उसके बाद हम देखेंगे। पहला प्रश्न है, 1922 ईस्वी में निम्नलिखित में से किसके द्वारा यह उद्गार व्यक्त किया गया कि भारतीय संविधान भारतीयों के इच्छा अनुसार होगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा Mahatma Gandhi, option number A. अगला प्रश्न है, 1924 में किसके द्वारा ब्रिटिश सरकार से यह मांग की गई कि भारतीय संविधान के निर्माण के लिए संविधान सभा का गठन किया जाए? इसका सही उत्तर होगा दोस्तों Motilal Nehru, option number C. अगला प्रश्न है, अभी सभी से प्रश्न आते रहेंगे। अगला प्रश्न है, संविधान सभा के विचार का औपचारिक रूप से प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया? तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों एम एन रॉय, मानवेंद्र नाथ राय के द्वारा किया गया था। अगला प्रश्न है, संविधान सभा को किसने मूर्त रूप प्रदान किया? ये यहाँ पर दोस्तों पूछा गया है। इसका सही उत्तर हो जाएगा जवाहरलाल नेहरू, ऑप्शन नंबर डी। पढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों हम इसी तरह से देखेंगे ताकि आप कभी भी वीडियो को देखें तो जल्दी से जल्दी आपका इसमें रिवीजन हो सके कभी भी। अगला प्रश्न है, कांग्रेस ने किस वर्ष किसी प्रकार के बाह्य हस्तक्षेप के बिना भारतीय जनता द्वारा संविधान के निर्माण की मांग को लेकर प्रस्ताव पारित किया? इसका सही उत्तर होगा दोस्तों उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, 1938 में किस व्यक्ति ने वयस्क मताधिकार के आधार पर संविधान सभा के गठन की मांग की? जबरदस्त क्वेश्चन है दोस्तों, जवाहरलाल नेहरू, इसका सही उत्तर है हमारा ऑप्शन नंबर बी। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, वर्ष 1942 में किस योजना के तहत यह स्वीकार किया गया कि भारत में एक निर्वाचित संविधान सभा का गठन होगा जो युद्धोपरांत संविधान का निर्माण कर सकेगी? इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, क्रिप्स योजना। ये आपको बिल्कुल याद रखना है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, संविधान सभा के गठन की मांग सर्वप्रथम अठारह में किसके द्वारा प्रस्तुत की गई? इसका सही उत्तर दोस्तों Bal Gangadhar Tilak, BG Tilak, option number D. अगला प्रश्न है, भारत की संविधान सभा गठित करने का आधार क्या था? ये आपको यहाँ पर बताना है। इसका सही उत्तर दोस्तों कैबिनेट मिशन 1946 भारत की संविधान सभा गठित करने का आधार था। अगला प्रश्न है, भारत की संविधान सभा किसके अनुसार गठित की गई? इसका सही उत्तर दोस्तों कैबिनेट मिशन योजना के अनुसार। अभी हमने देखा था कैबिनेट मिशन योजना कब? 1946 में। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, सन 1936 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा संविधान सभा के गठन की मांग कहां पर हुए अधिवेशन में रखी गई? इसका सही उत्तर दोस्तों ये हुआ था कहां? फैजपुर में। अगला प्रश्न है, कैबिनेट मिशन योजना के अनुसार संविधान सभा में कुल कितने सदस्य होते थे? इसका सही उत्तर दोस्तों तीन सौ नवासी। अगला प्रश्न है, प्रस्तावित मूल संविधान में कुल सदस्यों का विभाजन किस प्रकार होना निश्चित हुआ था? इसका सही उत्तर दोस्तों ब्रिटिश प्रांतों के दो सौ बयानबे प्रतिनिधि, ये भी सही है। देसी रियासतों के तिरानबे प्रतिनिधि, ये भी सही है। मुख्य कमिश्नरी क्षेत्रों के चार प्रतिनिधि, ये भी सही है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, संविधान सभा में विभिन्न प्रांतों के लिए दो सौ बयानबे सदस्यों का निर्वाचन होना था, इसमें से इनमें से कांग्रेस के कितने प्रतिनिधि निर्वाचित होकर आए? तो कितने आए दोस्तों? ये आए 208। अगला प्रश्न है, पुनर्गठन के फलस्वरूप वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में संविधान सभा के सदस्यों की संख्या कितनी रह गई? तो ये रह गई दोस्तों दो सौ नवासी, सॉरी दो सौ नवासी नहीं दो सौ निन्यानबे, दो सौ निन्यानबे ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। टिक किया मैंने दो सौ निन्यानबे पर और बोल दिया दो सौ नवासी। अगला प्रश्न है, संविधान सभा पुनर्गठित में देसी रियासतों के कितने प्रतिनिधि थे? इसका सही उत्तर दोस्तों सत्तर थे। अगला प्रश्न है, पुनर्गठित संविधान सभा में विभिन्न प्रांतों के लिए कितने प्रतिनिधि थे? इसका सही उत्तर हो जाएगा दो सौ उनतीस थे। अगला प्रश्न है, कैबिनेट मिशन योजना के अंतर्गत संविधान निर्मात्री परिषद में प्रत्येक प्रांत की आवंटित सदस्य संख्या निर्धारित करने के लिए एक प्रतिनिधि कितनी जनसंख्या के अनुपात में था? ये दोस्तों दस लाख व्यक्ति, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान सभा के सदस्यों को निम्न में से किसने प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित किया? इसका सही उत्तर दोस्तों प्रांतों की विधानसभा ने, उपरोक्त दोनों नहीं करना है वरना गलती हो जाएगी। इसका सही उत्तर हो जाएगा प्रांतों की विधानसभा ने, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, संविधान सभा में किस प्रांत का प्रतिनिधित्व सबसे अधिक था? ये हो जाएगा तो संयुक्त प्रांत।
उत्तर प्रदेश संयुक्त प्रांत यानी कि यूपी, ऑप्शन नंबर डी। दोस्तों अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो एक लाइक आपको जरूर से करना है और वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा। इसी तरह से दोस्तों हम आज संविधान का देख रहे हैं, संविधान पूरा खत्म करेंगे। इसके बाद दोस्तों भूगोल, इतिहास, सब जगह से दोस्तों प्रश्नों को देखेंगे। अगला प्रश्न है, संविधान सभा में किस देशी रियासत के प्रतिनिधि ने भाग नहीं लिया था? तो इसका सही उत्तर दोस्तों हैदराबाद ने भाग नहीं लिया था, बाकी उन्होंने लिया था। अगला प्रश्न है, बी आर अंबेडकर का संविधान सभा में निर्वाचन हुआ था कहां से? ये आपको दोस्तों बताना है, ये हो जाएगा पश्चिम बंगाल से। अगला प्रश्न है, मुस्लिम लीग ने किस कारण संविधान सभा का बहिष्कार किया? इसका सही उत्तर दोस्तों मुस्लिम लीग मुस्लिमों के लिए अलग संविधान सभा चाहता था, उपयुक्त सभी आपको नहीं करना है। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, संविधान सभा का चुनाव निम्न में से किस आधार पर हुआ था? दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा वर्गीय मताधिकार के आधार पर। अगला प्रश्न है, संविधान सभा के सदस्य प्रतिनिधि थे, ये आपको यहाँ पर बताना है। संविधान सभा के सदस्य प्रतिनिधि थे दोस्तों, ये हो जाएगा जनता द्वारा अप्रत्यक्ष निर्वाचित, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर, प्रत्यक्ष नहीं करना, अप्रत्यक्ष निर्वाचित। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान निर्मात्री सभा, यहाँ पर आपको बताना है, इसका सही उत्तर हो जाएगा प्रांतीय विधान सभाओं द्वारा परोक्ष रूप से आनुपातिक प्रतिनिधि द्वारा चुनी गई थी। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान सभा को किसने बनाया? तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों संविधान सभा ने बनाया, बिल्कुल आसान है ना। अगला प्रश्न है, संविधान सभा के लिए चुनाव कब संपन्न हुए थे? यहाँ पर आपको बताना है, इसका सही उत्तर होगा दोस्तों उन्नीस सौ छियालीस में। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान सभा की स्थापना कब हुई? कब हुई दोस्तों? यह हुई थी 9 दिसंबर 1946 को भारतीय संविधान सभा की स्थापना हुई थी। अगला, संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो ये हुआ था दोस्तों दिल्ली में, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, संविधान सभा के उद्घाटन अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, इसका सही उत्तर हो जाएगा सच्चिदानंद सिन्हा ने संविधान सभा के उद्घाटन अधिवेशन की क्या की थी? अध्यक्षता की थी। अगला, संविधान सभा का पहला सत्र हुआ था। सभी के सभी प्रश्न दोस्तों बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। अगला, इसका सही उत्तर हो जाएगा 9 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को संविधान सभा का पहला सत्र हुआ था। बिल्कुल याद रखिएगा, एग्जाम में सीधे सीधे पूछा जा सकता है फिर से। अगला, संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? अस्थायी अध्यक्ष दोस्तों कौन? सच्चिदानंद सिन्हा। अगला प्रश्न उसी से संबंधित है, संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष कौन थे? अस्थायी यानी कि दोस्तों नॉन परमानेंट और परमानेंट स्थायी, तो अस्थायी में हो जाएगा दोस्तों सच्चिदानंद सिन्हा और स्थायी आ गया तो इसका सही उत्तर हो जाएगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। सच्चिदानंद सिन्हा दोस्तों 9 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को बने थे और फिर 11 दिसंबर को बने थे कौन? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद स्थायी अध्यक्ष। अगला प्रश्न है, ग्यारह दिसंबर 1946 को किसने संविधान किसे संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष चुना गया? इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, अभी हमने देखा था। अगला प्रश्न है, संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन थे? तो वेनेगल नरसिंह राव दोस्तों, बी एन राव थे। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। कई बार कई बार दोस्तों ये प्रश्न एग्जाम में पूछा जा चुका है। अगला प्रश्न है, संविधान सभा के चुने हुए स्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों doctor Rajendra Prasad, option number C. अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन संविधान सभा का सदस्य नहीं था? के एम मुंशी बिल्कुल थे दोस्तों, एन गोपाल स्वामी अयंगर ये भी थे, टी टी कृष्णमाचार्य ये भी थे। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ये बेग नहीं थे। अगला प्रश्न है, संविधान के विभिन्न पहलुओं के अध्ययन हेतु संविधान सभा ने कितनी समितियां नियुक्त की दोस्तों? ये कितनी की थी? तेरह की दोस्तों। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है, संविधान सभा के प्रारूप मसौदा समिति यानी कि मसौदा समिति की नियुक्ति कब की गई थी? इसका सही उत्तर दोस्तों उन्नीस सौ सैंतालीस में तो है, पर 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को ये की गई थी। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? इसका सही उत्तर हो जाए दोस्तों डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। अगला प्रश्न है, संविधान सभा के प्रारूप समिति के सदस्यों की संख्या कितनी थी? इसका सही उत्तर दोस्तों सात थी। अभी आएगा इनमें से कौन नहीं थे करके। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान की प्रारूपण समिति के सदस्य नहीं थे? We are Ambedkar दोस्तों ये तो अध्यक्ष थे, और इसके अलावा गोपाल स्वामी, गोपालचारी अयंगर ये भी थे, अल्लादी कृष्णा स्वामी ये भी थे, तो राजेंद्र प्रसाद या फिर आएगा जवाहरलाल नेहरू ये दोस्तों नहीं थे। इनको याद रखना आपको ऑप्शन में। अगला, निम्न में से कौन प्रारूप समिति का सदस्य नहीं था? देखिए जवाहरलाल नेहरू कहा था मैंने ऑप्शन में मिलेगा करके, देखिए यहाँ पर मिल गया इसका सही उत्तर ऑप्शन में बाकी के एम मुंशी ये थे, मोहम्मद सादुल्ला ये भी थे, गोपाल स्वामी अयंगर ये भी थे, ये आपको बिल्कुल याद रखना है। टी टी कृष्णमाचार्य ये भी थे। अगला प्रश्न है, संविधान की प्रारूप समिति के समक्ष प्रस्तावना का प्रस्ताव किसने रखा था? ये जबरदस्त क्वेश्चन है दोस्तों। संविधान की प्रारूप समिति, संविधान की प्रारूप समिति के समक्ष प्रस्तावना का प्रस्ताव किसने रखा था? जबरदस्त क्वेश्चन है, इसका सही उत्तर हो जाएगा Jawaharlal Nehru, option number D. अगला प्रश्न है, संविधान सभा में सभी निर्णय किस आधार पर लिए गए? तो ये लिए गए दोस्तों सहमति और समायोजना पर। अगला प्रश्न है, संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव किसने प्रस्तुत किया? जबरदस्त क्वेश्चन है दोस्तों, इसका सही उत्तर हो जाएगा हमारा option number C Jawaharlal Nehru. ये प्रश्न भी आपको याद रखना है, उद्देश्य प्रस्ताव, और यहाँ पर हमने देखा था ये वाला प्रश्न, प्रस्तावना का प्रस्ताव समक्ष, ये भी आपको याद रखना है, जवाहरलाल नेहरू इसका उत्तर है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान सभा की संघीय समिति के अध्यक्ष कौन थे? जबरदस्त क्वेश्चन है। संघीय समिति के अध्यक्ष दोस्तों ये भी कौन थे? तो जवाहरलाल नेहरू ही थे, ये भी आपको याद रखना है। अगला है, भारतीय संविधान को अपनाया गया, तो ये अपनाया गया दोस्तों संविधान सभा के द्वारा, बिल्कुल आसान है। अगला प्रश्न है, भारत को एक संविधान देने का प्रस्ताव संविधान सभा द्वारा पारित किया गया, तो ये पारित किया गया जनवरी बाईस उन्नीस सौ सैंतालीस, ऑप्शन नंबर यानी कि बाईस जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस, थोड़ा इस तरह से लिखा हुआ है तो बाईस जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस। अगला प्रश्न है, संविधान निर्मात्री सभा में राष्ट्रध्वज संबंधी तदर्थ समिति के अध्यक्ष थे, ये कौन थे दोस्तों? ये थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अगला है, राष्ट्रीय झंडे की अभिकल्पना को भारत की संविधान सभा में ग्रहण किया गया, तो ये किया गया दोस्तों कब? उन्नीस सौ सैंतालीस में, जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस में। अगला है, भारत की संविधान सभा ने किस तिथि को राष्ट्रीय ध्वज को अपनाया था? तो कब अपनाया था दोस्तों? बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को अपनाया था। बिल्कुल दोस्तों रट लीजिए, बिल्कुल रट लीजिए दोस्तों, बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। अगर एक बार दोस्तों वीडियो आपको याद ना हो तो दोबारा आप देख सकते हैं। अगला प्रश्न है, संविधान सभा ने संविधान को अंतिम रूप से किस दिन पारित किया? किस दिन पारित किया दोस्तों? इसका सही उत्तर हो जाएगा छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। अगला है, संविधान सभा अंतिम रूप से किस दिन आखिरी बार मिली? तो ये कब मिली? तो ये मिली चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, संविधान सभा के कितने उपस्थित सदस्यों ने संविधान सभा पर हस्ताक्षर किए? तो ये किए थे दो सौ चौरासी। अगला प्रश्न है, संविधान सभा द्वारा अंतिम रूप से पारित संविधान में कुल कितने अनुच्छेद और अनुसूचियां थी? ये थी दोस्तों तीन सौ पिचानबे अनुच्छेद थे, आठ अनुसूचियां। वर्तमान में दोस्तों बारह अनुसूचियां हैं और अनुच्छेद दोस्तों अगर बात करें तो लगभग चार सौ पैंसठ के आसपास पहुंच गए हैं और वैसे तीन सौ पिचानबे ही रहेंगे। इसका क्षेत्र का अनुच्छेद तीन सौ पिचानबे और आठ अनुसूचियां। अगला प्रश्न है, संपूर्ण भारतीय संविधान के निर्माण में संविधान सभा को कितना समय लगा था? तो ये लगा था दोस्तों दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन का समय इसमें लगा था। अगला, किस दिन से संविधान सभा का अंतरकालीन संसद के रूप में आविर्भाव हुआ? जबरदस्त क्वेश्चन है दोस्तों, इसका सही उत्तर हो जाएगा 26 जनवरी 1950 को। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका सही उत्तर। दोस्तों कब से लागू हुआ इसका अर्थ यही है, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। बाकी अंतिम बार दोस्तों मिले थे लोग, संविधान सभा की जो अंतिम बार बैठक हुई थी, अंतिम बार मिले थे लोग, ये हो जाएगा चौबीस जनवरी। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, जिस संविधान सभा द्वारा भारत के संविधान का अधिनियमन किया गया उसके सदस्य कौन थे? इसका सही उत्तर दोस्तों विभिन्न प्रांतों की विधान सभाओं द्वारा नामित।
अगला प्रश्न है, भारत के लिए संविधान सभा की रचना हेतु संविधान सभा का विचार निम्न में से सर्वप्रथम किसने प्रस्तुत किया? जबरदस्त क्वेश्चन है दोस्तों, बिल्कुल आपको याद रखना ही होगा। इसका सही उत्तर हो जाएगा स्वराज पार्टी ने की थी 1924 में, बिल्कुल याद रखिएगा स्वराज पार्टी ने 1924 में। अगला है, भारतीय संविधान सभा के प्रथम अधिवेशन, प्रथम दिन के अधिवेशन की अध्यक्षता इन्होंने की थी, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। अगला प्रश्न है, निम्न कथनों में से कौन सा संविधान, संविधान के सभा के गठन के बारे में सही है? ये यहाँ पर दोस्तों पूछा गया है। संविधान सभा के सदस्यों का चयन 1946 के प्रांतीय चुनाव के आधार पर किया गया, अभी तक तो बिल्कुल सही है। देशी राज्यों के प्रतिनिधियों ने संविधान सभा में सम्मिलित नहीं किया गया, किया गया था, ये नहीं है। संविधान सभा के भीतर विचार विमर्श जनता द्वारा व्यक्त की गई रायों से प्रभावित नहीं होता था, क्या ये सही है दोस्तों? ये भी सही नहीं है। सामूहिक सहभागिता का भाव उत्पन्न करने के लिए जनता से सुझाव मांगे गए थे, बिल्कुल सही है दोस्तों। एक और चार, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला है, निम्न में से कौन सा एक सही है? इनमें से आपको बताना है कौन सा एक सही है। वर्ष 1946 में प्रांतीय सभाओं द्वारा संविधान सभा चुनी गई, बिल्कुल सही है। कौन सा एक सही है? तो एक ही हमें सही मिल गया है, तो बाकी देखने की जरूरत नहीं है। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान का निर्माता किसे माना जाता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा भीमराव अंबेडकर को, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, संविधान पांडुलेखन समिति का सदस्य नहीं था। के एम मुंशी थे, मोहम्मद सादुल्ला थे, अल्लादी कृष्णा स्वामी अय्यर ये भी थे। देखिए जवाहरलाल नेहरू दोस्तों नहीं थे, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला, भारत का संविधान लागू हुआ, ये आप सभी को पता है दोस्तों। भारत का संविधान कब लागू हुआ था? तो 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था। बाकी 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को दोस्तों बनकर पूर्ण रूप से तैयार हो गया था। अगला प्रश्न है, संविधान को 26 जनवरी के दिन लागू करने का निर्णय इसलिए किया गया क्योंकि कांग्रेस ने इस तिथि को 1930 में स्वतंत्रता दिवस के रूप में क्या किया था, मनाया था। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान सभा में महिला सदस्यों की कुल संख्या कितनी थी? तो ये थी दोस्तों पंद्रह थी। राजकुमारी अमृत कौर, पूर्णिमा बनर्जी, सरोजिनी नायडू, ये लोग दोस्तों पंद्रह थे लगभग, इन्हें याद कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है, इनमें से किसने संविधान सभा में यह कहा था कि 26 जनवरी 1950 को भारत अंतर्विरोधों विरोधाभास के जीवन काल में प्रविष्ट हो रहा था? तो ये कहा था डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने, ऑप्शन नंबर ए। दोस्तों अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो एक लाइक आपको जरूर से करना है, अंत तक वीडियो को जरूर देखिएगा। थोड़े क्वेश्चन और बचे हैं। भीमराव अंबेडकर और महात्मा गांधी के मध्य 1932 में हस्ताक्षरित पूना समझौते में प्रावधान था। इसका सही उत्तर हो जाएगा हरिजनों के लिए आरक्षण सहित संयुक्त निर्वाचन क्षेत्र का। अगला है, वह कौन सा अधिनियम था जिसने भारत में सत्ता ब्रिटिश इंडिया कंपनी से ब्रिटिश क्राउन में स्थानांतरित की थी?
जबरदस्त क्वेश्चन है दोस्तों, ये हो जाएगा भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन, ऐसा ही पटवारी में बन सकता है। अगला है, निम्न में से किस अधिनियम द्वारा भारत के गवर्नर जनरल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान की गई? जबरदस्त क्वेश्चन है, बिल्कुल धांसू प्रश्न बन सकता है। इसका उत्तर हो जाएगा भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ। अगला प्रश्न है, ये थोड़ा बड़ा क्वेश्चन है दोस्तों और 2020 में आया हुआ है। यह सिद्धांत की स्वतंत्र भारत के लिए नए संविधान को तैयार करना मुख्यतः यद्यपि अकेले नहीं, खुद स्वयं भारतीयों की जिम्मेदारी होनी चाहिए। पहली बार जिम्मेदारी होनी चाहिए। पहली बार निम्न में से, निम्नलिखित में से किस एक में स्वीकार किया गया था? यह था दोस्तों लिनलिथगो का अगस्त प्रस्ताव। अगला प्रश्न है, रेगुलेटिंग एक्ट पारित किया गया, तो ये पारित किया गया दोस्तों सत्रह सौ तिहत्तर में। अगला प्रश्न है, भारत के गवर्नर जनरल को किस एक्ट के द्वारा अपनी समिति के निर्णय को अस्वीकार करने का अधिकार मिला? तो ये मिला सत्रह सौ छियासी का अमेंडमेंट एक्ट। अगला प्रश्न है, महारानी विक्टोरिया को भारत की सम्राज्ञी नियुक्त किया गया, तो ये किया गया दोस्तों अठारह सौ छिहत्तर में। याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, साम्राज्ञी विक्टोरिया ने अठारह सौ अट्ठावन की घोषणा में भारतीयों को बहुत सी चीजें दिए जाने का आश्वासन दिया था, निम्न में से कौन सा ब्रिटिश शासन ने पूरा नहीं किया? ये आपको बताना है दोस्तों। इनमें से रियासतों को हड़पने की नीति समाप्त कर दी जाएगी, ये भी था। देसी रजवाड़ों की यथास्थिति बनाई रखी जाएगी, दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ था। इसका सूत्र होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला है, मिंटो मार्ले सुधार का उद्देश्य क्या था? मार्ले मिंटो सुधार दोस्तों ये कब आया था? तो अगला प्रश्न उसी संबंधित है, तो 1909 में आया था और इसका उद्देश्य था दोस्तों पृथक निर्वाचन प्रणाली। तो दोनों प्रश्न हमने यहाँ पर देख लिए हैं, एक नंबर आपका बिल्कुल पक्का हो गया है। अगला प्रश्न है, मुसलमानों के लिए अतिरिक्त निर्वाचक मंडल प्रारंभ में किसके द्वारा लाया गया था? तो ये लाया गया दोस्तों मार्ले मिंटो सुधार 1909 के द्वारा। अगला है 1909 के इंडियन काउंसिल एक्ट में किस बात की व्यवस्था की गई थी, ये आपको यहाँ पर बताना है। तो ये हो जाएगा सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की। अगला प्रश्न है, मांटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार में प्रावधानों का सार था, तो ये था दोस्तों प्रांतों में दोहरा शासन। अगला प्रश्न है, 1946 का कैबिनेट मिशन तीन मंत्रियों से गठित था, निम्नलिखित में से कौन सा इसका सदस्य नहीं था? जबरदस्त क्वेश्चन है, बन सकता है। लॉर्ड पैथिक लॉरेंस बिल्कुल सही है, स्टेफोर्ड क्रिप्स ये भी सही है और ए वी अलेक्जेंडर दोस्तों ये भी सही है। इसका क्षेत्र का लॉर्ड एमरी दोस्तों नहीं थे। ये प्रश्न दोस्तों ऐसे ही बहुत बार आ चुका है, इसे भी बिल्कुल याद रखिएगा।
अगला कैबिनेट मिशन के विषय में कौन सा सही नहीं है? प्रांतीय समीकरण बिल्कुल सही है। भारतीय सदस्यों वाला अंतरिम मंत्रिमंडल ये भी सही है। पाकिस्तान की स्वीकृति नहीं नहीं नहीं, ये नहीं होगा दोस्तों, इसका सूत्र का ऑप्शन नंबर सी। बाकी संविधान निर्माण का आधार ये भी सही है। अगला प्रश्न है, भारत का संविधान लागू होने तक स्वतंत्रता के पश्चात इसका शासन किसके अंतर्गत चलाया गया? बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, 1935 के भारत सरकार अधिनियम के अनुसार, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, भारतीयों को वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में सार्वभौम सत्ता सौंपने की योजना निम्न में से किस नाम से जानी गई? ये हो जाएगा दोस्तों माउंटबेटन योजना। डूरंड रेखा अलग चीज है, मिंटो मार्लो हम मिंटो मार्ले योजना उन्नीस सौ नौ ये हम देख ही चुके हैं। इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, जबरदस्त क्वेश्चन है, कौन सुमेल नहीं है, ये आपको यहाँ पर बताना है। मार्ले मिंटो सुधार, सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व बिल्कुल सही है। भारत सरकार अधिनियम 1935 स्वशासन ये भी सही है। कैबिनेट मिशन, संविधान सभा का गठन ये भी सही है। साइमन कमीशन, भारत विभाजन, तो माउंटबेटन योजना होगा दोस्तों यहाँ पर, इसका सूत्र का ऑप्शन नंबर डी। अगला है, भारत शासन अधिनियम 1919 के अंतर्गत विधायिका का अंतिम निर्वाचन किस वर्ष में किया गया था? तो ये किया गया दोस्तों 1945 में, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका बिल्कुल सटीक उत्तर। अगला है, अखिल भारतीय महासंघ स्थापित करने का प्रावधान भारतीय प्रावधान शामिल किया गया था, तो ये किया गया था भारत सरकार अधिनियम 1935 में। अगला, निम्न में से किस अधिनियम में केंद्र में द्वैत शासन प्रणाली को स्थापित किया गया? तो ये किया गया दोस्तों भारत शासन अधिनियम 1935 में। अगला प्रश्न है, संघीय प्रणाली का पहला प्रयास भारत सरकार अधिनियम द्वारा किया गया, तो ये किया गया था भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा। बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है 1935 वाला। अगला है, किस अधिनियम की प्रमुख विशेषता प्रांतीय स्वायत्तता थी? ये थी दोस्तों 1935 की। अगला प्रश्न है, भारत में सजीव सचिव भारत में सचिव का पद किसके द्वारा निर्मित किया गया था? ये मार्ले मिंटो सुधार 1909 के द्वारा। अगला प्रश्न है, किस भारत सरकार अधिनियम के तहत पहली बार विधायिका में कुछ निर्वाचित प्रतिनिधित्व को मंजूरी दी गई? तो भारत सरकार अधिनियम 1909, याद रखिएगा, बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण। अगला, भारत सरकार अधिनियम 1935 द्वारा स्थापित संघ में अवशिष्ट शक्तियां किसे दी गई थी? तो ये दी गई दोस्तों गवर्नर जनरल को। जबरदस्त क्वेश्चन है, याद रखिएगा, गवर्नर जनरल को। अगला प्रश्न है, किस अधिनियम को मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार के नाम से जाना जाता है? अभी हमने देखा था मार्ले मिंटो, अब यहाँ पर है मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड। ये हो जाएगा भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस, उन्नीस सौ नौ तो है नहीं, वैसे भी गलती नहीं होगी। अगला प्रश्न है दोस्तों, ये आप यूकेपीएससी, आरओ, एआरओ और एसआई पटवारी, तो यहाँ तक भी दोस्तों ये प्रश्न आ सकता है। इसे दोस्तों हमें सुमेलित यहाँ पर करना होगा।
अगस्त घोषणा, अगस्त घोषणा दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि लॉर्ड मॉन्टेग्यू। अगस्त घोषणा लॉर्ड मॉन्टेग्यू, अगस्त प्रस्ताव लॉर्ड लिनलिथगो, अगस्त संकल्प दोस्तों ये हो जाएगा महात्मा गांधी, और प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस मोहम्मद अली जिन्ना 1946 में मनाया गया था, 16 अगस्त 1946 को। ये दोस्तों किसी ऑप्शन में मिल जाएगा आपको, बाकी ये मैंने आपको बता दिया है, एक बार फिर से बता देता हूँ। अगस्त घोषणा, अगस्त घोषणा दोस्तों लॉर्ड मॉन्टेग्यू, अगस्त प्रस्ताव लॉर्ड लिनलिथगो, अगस्त संकल्प महात्मा गांधी और प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस मोहम्मद अली जिन्ना। अब आपको याद हो गया होगा, बाकी ऑप्शन भी आपने टिक कर लिया होगा। अगला प्रश्न है दोस्तों हमारा आखिरी प्रश्न है, और ये प्रश्न दोस्तों जबरदस्त प्रश्न है। भारत सरकार अधिनियम 1919 के द्वारा दोस्तों, इसको दोस्तों आप ऑप्शन से भी कर सकते हैं, दो तीन अगर ऑप्शन हटाएंगे दोस्तों, आप कुछ ऑप्शन हटाएंगे तो आसानी से उत्तर पर पहुंच जाएंगे। जैसे दोस्तों ये मि-, मि-, मिंटो मार्ले सुधार 1909 है, तो इसके द्वारा क्या हुआ था दोस्तों, सांप्रदायिक निर्वाचन हुआ था। भारत सरकार अधिनियम 1919 प्रांतों में द्वैत शासन, भारत सरकार अधिनियम 1935 प्रांतीय स्वायत्तता, और मार्ले मिंटो वाला हुई क्या है। भारत परिषद अधिनियम के द्वारा दोस्तों ये हुआ था सती प्रथा का अंत अठारह सौ इकसठ के द्वारा सती प्रथा का अंत, और भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन ब्रिटिश शासन शक्ति माया। ये दोस्तों इसका ऑप्शन मुझे लग रहा है बी वाला सही होगा, इसका सूत्र का ऑप्शन नंबर बी। बाकी ये मैंने आपको बता ही दिया है। दोस्तों ये थे आज के हमारे महत्वपूर्ण प्रश्न। बाकी मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में। इन प्रश्नों को दोस्तों हम पहले देख चुके हैं, इसके बाद देखिए हमने इसे। तो मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में। Thank you friend, thank you so much. अपना ध्यान रखिए और वीडियो को लाइक करके जरूर जाएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा और हो सके तो एक शेयर जरूर कीजिएगा। बाकी मिलते हैं बहुत जल्दी।